Hello my friends, myself doctor IMRAN KHAN, मैं आपका STUDYGRAM BIKANER के यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज अपना RAJASTHAN GEOGRAPHY या राजस्थान भूगोल का टॉपिक है राजस्थान की जलवायु, क्लाइमेट ऑफ राजस्थान। और इस टॉपिक पर दोस्तों यह छठा और अंतिम वीडियो है। जो इस टॉपिक पर पहला वीडियो था दोस्तों, उस पर उस वीडियो में हमने चर्चा की थी कि जलवायु कहते किसे हैं और किस प्रकार यह मौसम से भिन्न होती है, क्लाइमेट किसे कहते हैं और किस तरह से क्लाइमेट जो है वो वेदर से डिफरेंट होता है। ये दो अलग-अलग टर्म्स हैं। साथ ही राजस्थान की जलवायु को प्रभावित करने वाले विभिन्न कारक या फैक्टर्स कौन-कौन से हैं और राजस्थान की जलवायु की प्रमुख विशेषताएं क्या है। ठीक है दोस्तों, और जो दूसरा वीडियो था दोस्तों, उसमें हमने राजस्थान के ऋतु प्रारूप या सीजनल पैटर्न पर चर्चा की थी। मतलब राजस्थान में जो एक वर्ष का कालखंड है उसे हम कितनी ऋतुओं में बांट सकते हैं, इस बात पर चर्चा की थी। और राजस्थान के ऋतु प्रारूप की भारत के ऋतु प्रारूप या सीजनल पैटर्न से एक छोटी सी तुलना की थी। और जो सेकंड वीडियो का मेन टॉपिक था दोस्तों, वो था राजस्थान में ग्रीष्म ऋतु, समर सीजन और उसकी प्रमुख विशेषताएं। दोस्तों, इसी सीरीज पर या इसी टॉपिक पर जो अपना तीसरा वीडियो था उसमें हमने वापस से राजस्थान के ऋतु प्रारूप पर चर्चा की। और जो मेन, मेन टॉपिक था तीसरे वीडियो का वो था राजस्थान में वर्षा ऋतु, रेनी सीजन और उसकी प्रमुख विशेषताएं। इसी सीरीज में या इसी टॉपिक का जो चौथा वीडियो है दोस्तों, उसमें हमने वापस से राजस्थान के ऋतु प्रारूप को समझा। उससे पहले के वीडियोस में अगर कोई पॉइंट छूट गए थे तो उस पर चर्चा की। और जो मेन टॉपिक था वो था राजस्थान में शीत ऋतु, जैसे शीत ऋतु में मावठ, शीत लहर वगैरह, तो राजस्थान में शीत ऋतु, विंटर सीजन और उसकी प्रमुख विशेषताएं। लेकिन उसी वीडियो में हमने पीछे के वीडियोस में कुछ स्पेशल पॉइंट्स या कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स छूट गए थे, उन पर चर्चा की। और राजस्थान के नक्शे में, राजस्थान के नक्शे में जनवरी और जुलाई माह में विभिन्न स्थानों पर या विभिन्न क्षेत्रों में जो वायु दाब में, वायु दाब में अंतर देखने को मिलता है, भिन्न भिन्न वायु दाब देखने को मिलता है, उसे याद करने का एक प्रयास किया था। ठीक है दोस्तों, इसी सीरीज में जो पांचवा वीडियो था, इस वीडियो से जस्ट पहले वाला वीडियो, उसमें हमने वापस से समझा कि किस प्रकार राजस्थान को चार भौतिक प्रदेशों में और पांच जलवायुवीय पांच जलवायुवीय प्रदेशों में बांटा गया है और कोपेन के वर्गीकरण को समझने का प्रयास किया कि कोपेन का जो वर्गीकरण है उसे राजस्थान पर कैसे लागू कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर अब तक आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो उन्हें जरूर देखें, उसके बाद ही इस वीडियो को देखना शुरू करें। ठीक है दोस्तों, चलिए आज के वीडियो में अपने क्या पढ़ेंगे वो थोड़ा सा आपको बता देता हूं मैं। देखिए दोस्तों, पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कोपेन हो गया, ठीक है, थानवर्ट हो गए, इसके अलावा टिवर्थी हो गए। ये कुछ जलवायुवीय वैज्ञानिक है या विद्वान हैं जिन्होंने पूरे विश्व को भिन्न भिन्न जलवायुवीय प्रदेशों में बांटा। किसके माध्यम से? संकेताक्षरों के माध्यम से। ये कुछ संकेताक्षर आपको दिख रहे हैं, ये देखिए ए है, ये ए डैश बोल दीजिए इसको, ठीक है। इस तरीके से संकेताक्षरों की सहायता से कोपेन, थानवर्ट और टिवर्थी ने विश्व को भिन्न भिन्न जलवायुवीय प्रदेशों में बांटा, ठीक है। और मेन चीज, इन्होंने राजस्थान को नहीं बांटा था, इन्होंने राजस्थान के संदर्भ में कोई भी किसी भी प्रकार का वर्गीकरण नहीं दिया था। हम इनके वर्गीकरण को राजस्थान पर लागू कर रहे हैं और एग्जाम में हमारे सामने कैसा क्वेश्चन आ सकता है इस बात को समझने का प्रयास कर रहे हैं। ठीक है दोस्तों, तो कोपेन का वर्गीकरण अपने समझ चुके हैं। इस वीडियो में हम क्या करेंगे, थानवर्ट, थानवर्ट और टिवर्थी का जो वर्गीकरण है उसको राजस्थान पर लागू करने का प्रयास करेंगे, समझने का प्रयास करेंगे, एक ट्रिक डेवलप करेंगे, एक कंसेप्ट डेवलप करेंगे और राजस्थान के जो पांच जलवायुवीय क्षेत्र हैं वापस से उन्हें नक्शे में देखेंगे और उनमें कौन-कौन से राजस्थान के भाग आते हैं इस पर चर्चा करेंगे। तो थानवर्ट, टिवर्थी और राजस्थान के पांच जलवायुवीय क्षेत्र। ठीक है दोस्तों, ये तीन चीजें करनी है इस वीडियो में, तो चलिए शुरू करते हैं। थानवर्ट का वर्गीकरण, थानवर्ट का वर्गीकरण। तो दोस्तों सबसे पहली बात, इन्होंने विश्व को भिन्न भिन्न जलवायुवीय प्रदेशों में बांटा संकेताक्षरों की सहायता से। ठीक है, इन्होंने राजस्थान के संदर्भ में कोई वर्गीकरण नहीं दिया, अपने इनके वर्गीकरण को राजस्थान पर लागू कर रहे हैं। ठीक है, ये चीज आप ध्यान रखना, क्यों? ताकि अपने को थानवर्ट के वर्गीकरण में बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं जाना है दोस्तों। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। ये दो टेबल्स हैं छोटी सी, इनको सबसे पहले याद करते हैं। देखिए दोस्तों, वार्षिक वर्षा के आधार पर, और किसमें वार्षिक वर्षा किसमें दर्शाई है, सेंटीमीटर में। वार्षिक वर्षा के आधार पर थानवर्ट ने अलग-अलग जलवायुवीय प्रदेश निर्धारित किए। ऐसा क्षेत्र जहां पर 300 सेंटीमीटर से अधिक वार्षिक वर्षा होती है या औसत वार्षिक वर्षा होती है, उसे आर्द्रतर कहा। क्या कहा? आर्द्रतर। और उसके लिए संकेताक्षर दिया कैपिटल ए।
300 से, अब देखिए कम हो रही है, यहां जैसे जैसे अपने नीचे जाएंगे वर्षा की मात्रा कम होती चली जाएगी। 300 से 150 सेंटीमीटर या 150 से 300 बोल दो, कैसे भी बोल दो, सेंटीमीटर औसत वार्षिक वर्षा वाले क्षेत्र को इन्होंने क्या कहा? आर्द्र कहा। और संकेताक्षर क्या दिया? बी, कैपिटल बी। 150 से पिचहत्तर सेंटीमीटर, 150 से कम होती होती 75 सेंटीमीटर औसत वार्षिक वर्षा वाले क्षेत्र को इन्होंने कहा उप आर्द्र और संकेताक्षर क्या दिया? कैपिटल सी। उसके बाद में पिचहत्तर से 25 सेंटीमीटर औसत वार्षिक वर्षा वाले क्षेत्र को इन्होंने नाम दिया अर्ध शुष्क और संकेताक्षर क्या दिया? कैपिटल डी। और 25 सेंटीमीटर से कम वर, कम औसत वार्षिक वर्षा वाले क्षेत्र को इन्होंने क्या नाम दिया? शुष्कतम और संकेताक्षर क्या दिया? कैपिटल ई। ठीक है दोस्तों, तो ये संकेताक्षर याद करें। अच्छा दोस्तों, एक चीज मैं आपको पहले ही बता दूं, अब तक अपने क्या पढ़ते आ रहे हैं कि अरावली प्रदेश जो है वो उप आर्द्र है, पूर्वी मैदान आर्द्र है, ठीक है, और दक्षिण पूर्वी राजस्थान अति आर्द्र है। ठीक है, अब आप देखोगे यार दक्षिण पूर्वी राजस्थान में तो इतनी बारिश होती है तो वो तो अति आर्द्र है, तो यहाँ पे तो उप आर्द्र लिखा हुआ है। हाँ लिखा हुआ है भाई, क्यों? क्योंकि ये थानवट ने बोला है, यहां पर अपने को वो चीज अप्लाई नहीं करनी है, थानवट ने जो बोला है वो मानना है। तो 75 से 150 सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा वाला, औसत वार्षिक वर्षा वाला क्षेत्र क्या कहलाएगा? उप आर्द्र कहलाएगा। क्यों? क्योंकि अपने थानवट का वर्गीकरण पढ़ रहे हैं, तो इसका वर्गीकरण पढ़ रहे हैं तो किसकी चलेगी? इसी की चलेगी। ठीक है, तो वो कंफ्यूज मत करना अपने आप को। तो ये संकेताक्षर हैं, ठीक है, ये क्षेत्र हैं, ये वर्षा की मात्रा है जो जैसे जैसे नीचे आ रहे हैं कम होती जा रही है। ठीक है, इसको याद करें। उसके बाद देखिए दोस्तों, तापमान, तापमान के आधार पर वार्षिक तापमान या वा-, औसत वार्षिक तापमान के आधार पर भी थानवट ने विभिन्न जलवायु क्षेत्र निर्धारित किए, जहां वार्षिक तापमान, औसत वार्षिक तापमान 30 डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक रहता है, वो क्षेत्र है उच्चतम तापमान, A dash, capital A dash. 15 degree से 30 डिग्री सेंटीग्रेड या सेल्सियस बोल दो, 15 डिग्री सेल्सियस से 30 डिग्री सेल्सियस। देखिए दोस्तों, पहले सेंटीग्रेड बोला जाता था, 1948 से सेंटीग्रेड को सेल्सियस बोला जाने लगा है, तो सेल्सियस सेंटीग्रेड का ही नया नाम है। 15 डिग्री सेल्सियस से 30 डिग्री सेल्सियस के बीच का औसत वार्षिक तापमान जहां रहता है वो क्षेत्र उच्च ताप क्षेत्र कहलाता है। और इसके लिए संकेताक्षर क्या है? Capital B dash. 0 degree से 15 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच का जो तापमान रहता है वो क्या है? मध्य ताप क्षेत्र, कैपिटल सी डैश। और 0 डिग्री सेंटीग्रेड से नीचे जिस क्षेत्र में तापमान रहता है, और देखिए वार्षिक ताप तापमान है, ऐसा नहीं कि साल भर में एक बार, नहीं, वार्षिक औसत तापमान है ये जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से नीचे, वो क्षेत्र क्या कहलाएगा? निम्नतम ताप या निम्नतम तापमान क्षेत्र, संकेताक्षर कैपिटल डी डैश। ठीक है दोस्तों, अब देखिए दोस्तों, क्या राजस्थान में आपने कभी सुना है, अपने अब तक जलवायु पढ़ रहे हैं, अपने ने वर्षा ऋतु पढ़ी, कहीं आपने देखा कि राजस्थान में 300 सेंटीमीटर औसत वार्षिक वर्षा, औसत वार्षिक वर्षा राजस्थान के किसी भी क्षेत्र में 300 सेंटीमीटर से अधिक होती है? क्या ऐसा क्षेत्र है राजस्थान में? नहीं है। तो यहां पर मैंने क्रॉस लगा दिया। इस संकेताक्षर का उपयोग अपने नहीं करेंगे, कहीं भी ये संकेताक्षर अपने उपयोग में नहीं आएगा। क्या राजस्थान में 150 से 300 सेंटीमीटर तक की भी औसत वार्षिक वर्षा होती है किसी क्षेत्र में? नहीं होती। राजस्थान में अधिकतम वर्षा ही कितनी सुनने को मिलती है? 150 सेंटीमीटर कहां? माउंट आबू में, और यही 145 से 150 के बीच में कहां? झालावाड़ में। ठीक है, तो ये क्षेत्र भी क्या, क्या संकेताक्षर बी या ऐसा क्षेत्र भी राजस्थान में मिलता है जैसा थानवट ने दिखाया है? नहीं, तो ये संकेताक्षर भी अपने उपयोग में नहीं लेंगे। तो ये दो क्रॉस लगा दिए। तो अब अपने को पता है पिचहत्तर से डेढ़ सौ सेंटीमीटर से, पिचहत्तर से डेढ़ सौ सेंटीमीटर औसत वार्षिक वर्षा वाला, एवरेज रेनफॉल वाला क्षेत्र राजस्थान में मिलता है, मिलता है भाई। तो ये संकेताक्षर इस्तेमाल करेंगे। पिचहत्तर से 25 या 25 से पिचहत्तर सेंटीमीटर वा, वाला, पिचहत्तर से 25 सेंटीमीटर वाला औसत वार्षिक वर्षा वाला क्षेत्र भी मिलता है, तो टिक लगा दिया। और 25 सेंटीमीटर से कम वाला क्षेत्र भी मिलता है, अपने को पता है अच्छे से, तो ये ये क्षेत्र भी मिलता है, तो यहाँ पर भी अपने टिक लगा दिया। तो ये दो संकेताक्षर अपने कोई उपयोग के नहीं हैं। यहाँ देखिए, क्या राजस्थान में ऐसा तापमान मिलता है? मिलता है भाई, तो टिक लगा दिया। क्या राजस्थान में ऐसा क्षेत्र मिलता है जहां 15 डिग्री सेंटीग्रेड से 30 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच का औसत तापमान रहता है, वार्षिक तापमान रहता है? रहता है, टिक लगा दिया। क्या राजस्थान में ऐसा क्षेत्र मिलता है जहां शीत ऋतु में बहुत कम टेम्परेचर हो और औसत इतना कम टेम्परेचर कि वार्षिक औसत तापमान, वार्षिक औसत तापमान एक टाइम का नहीं, जीरो से 15 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच जाता है? नहीं भैया, ऐसा कोई क्षेत्र नहीं मिलता। शीत ऋतु आती है, माइनस टू डिग्री या माइनस चार डिग्री सेंटीग्रेड तक भी तापमान पहुंच जाता है, लेकिन वो तापमान जो है वो कुछ दिनों के लिए पहुंचता है, वो और इतने दिनों तक नहीं रहता कि वो औसत वार्षिक तापमान को इतना कम कर दे। तो ध्यान रखना इस बात को। तो मध्य ताप क्षेत्र नहीं मिलता है राजस्थान में, तो ये संकेताक्षर भी अपने उपयोग में नहीं आएगा, सी डैश भी अपने उपयोग में नहीं आएगा। और जब ये नहीं मिलता तो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से नीचे का वार्षिक तापमान तो मिल ही मिलता, मिल ही नहीं सकता राजस्थान में, मिलता भी नहीं है। तो क्या निम्नतम ताप क्षेत्र है राजस्थान में? कौन सा निम्नतम ताप क्षेत्र? थानवट का निम्नतम ताप क्षेत्र नहीं है भाई। तो डी, कैपिटल डी डैश वाला संकेताक्षर भी अपने उपयोग में नहीं आएगा। तो दोस्तों थोड़ा सा वापस से फोकस कीजिए, ये तीन क्षेत्र राजस्थान में देखने को मिलते हैं वार्षिक वर्षा के आधार पर, और ये दो क्षेत्र तापमान के आधार पर राजस्थान में देखने को मिलते हैं। तो अपने जो संकेताक्षर इस्तेमाल में आएंगे वो हैं capital C, capital D, capital E इस टेबल से, यहां से कैपिटल ए डैश और कैपिटल बी डैश इस टेबल से। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा दोस्तों दो छोटी-छोटी चीजें और याद रखनी है। ऐसे क्षेत्र जहां विंटर इज एरिड या शीत ऋतु शुष्क होती है, ठीक है, ऐसे क्षेत्रों के लिए एक संकेताक्षर उपयोग में आएगा स्मॉल डब्ल्यू, स्मॉल डब्ल्यू, ठीक है। और ऐसे क्षेत्र जहां ऑल सी, <coughs> सॉरी, ऑल सीजन ड्राई होते हैं, वर्ष भर ही, पूरा वर्ष भर ही शुष्क होता है, बारिश कम होती है, ऐसा क्षेत्र या ऐसे क्षेत्र के लिए संकेताक्षर जो उपयोग में आएगा वो होगा स्मॉल डी। ठीक है दोस्तों, केवल शीत शुष्क हो स्मॉल डब्ल्यू, और सारे, सारी ऋतुएं, सारा सीजन, सारा वर्ष, सारे सीजन्स या सारे, सारा वर्ष ही शुष्क हो तो स्मॉल डी। और एक चीज और, कैपिटल ई के साथ हमेशा स्मॉल डी आएगा, कैपिटल ई के साथ हमेशा, मतलब शुष्कतम के साथ हमेशा स्मॉल डी आएगा। देखो वार्षिक वर्षा क्या हो रही है, 25 सेंटीमीटर से कम, तो ऑब्वियसली पूरे साल भर क्या रहता है, शुष्क वातावरण ही रहेगा। तो ऑल सीजन ड्राई शुष्क स्मॉल डी ई के साथ हमेशा रहेगा। ठीक है दोस्तों, तो ये चीज अगर आपको समझ में आ गई है तो थानवट का वर्गीकरण आपको समझ में आ गया है। तो चलिए थानवट के वर्गीकरण को राजस्थान पर लागू करते हैं। थानवट के वर्गीकरण के अनुसार दोस्तों थोड़ा सा मैप में आपको याद करना पड़ेगा, कोपेन के मैप में भी याद कर लेना, जो बेसिकली अपने लाइंस बनाकर जो राजस्थान का विभाजन करते हैं, बस इतना याद कर लेना। उसके बाद अपने को बस कुछ नहीं करना, ये चीजें इन पर लागू करनी है। तो देखिए ये मैंने फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ, पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा जलवायु प्रदेश दर्शाए हैं और थानवट के वर्गीकरण या थानवट के इन दो टेबल्स को इस पर लागू करते हैं, समझते हैं। सबसे पहले फर्स्ट को देखते हैं दोस्तों। तो आपको अच्छे से बताइए ये कौन सा क्षेत्र है, तो आपको लग रहा होगा ना ये 25 सेंटीमीटर, 25 सेंटीमीटर समवर्षा रेखा भी लगभग यहीं पाई जाती है। 25 सेंटीमीटर समवर्षा रेखा या आइसो हाइट लाइन भी यहीं पाई जाती है, ठीक है। और इसके पश्चिम में जो राजस्थान का क्षेत्र है वहां पर औसत वार्षिक वर्षा कितनी है, 25 सेंटीमीटर से कम, 25 सेंटीमीटर से कम, शुष्कतम कैपिटल ई। तो ये क्षेत्र में क्या आएगा, शुष्कतम कैपिटल ई दिखेगा आपको, देखिए शुष्कतम, ठीक है। और अगर कैपिटल ई है तो डी भी होगा साथ में, मतलब ऑल सीजन ड्राई, सारे, सारी ऋतुएं क्या रहेगी? शुष्क रहेगी। तो सभी ऋतुओं में न्यून वर्षा, न्यून वर्षा। और तापमान कैसा रहता है दोस्तों? तापमान कैसा रहता है? उच्चतम ताप देखने को मिलता है इस क्षेत्र में, उच्चतम ताप देखने को मिलता है। वैसे भी देखिए जैसलमेर आ जाता है इसमें, BIKANER आ जाता है, जोधपुर आ जाता है, बाड़मेर आ जाता है, और ये जो अपना अंतर्राष्ट्रीय सीमा क्षेत्र भी आ जाता है। और गर्मी जो है बहुत ज़्यादा होती है, तापमान बहुत उच्च चला जाता है। तो इन तीनों में से कौन सा क्षेत्र होगा यहाँ पर उच्चतम तापमान वाला? तो देखिए ई ए डैश और ई है, ई है तो डी आएगा ही, तो ई ए डैश और डी, इसीलिए इन संकेताक्षरों का उपयोग किया गया है इस क्षेत्र के लिए। चलिए दोस्तों दूसरा क्षेत्र लेते हैं, D capital D A dash W लिखा हुआ है। और ये कैसा क्षेत्र है दोस्तों, आपको अच्छे से पता है, 25 सेंटीमीटर सम वर्षा रेखा के, 25 सेंटीमीटर सम वर्षा रेखा के जैसे ही अपने पूर्व में जाते हैं एक तरीके से अर्ध शुष्क क्षेत्र आ जाता है, ये तो अपने को पता है। अब देखिए ये कैसा क्षेत्र है दोस्तों, अर्ध शुष्क है, ठीक है। क्या इस क्षेत्र में, क्या इस क्षेत्र में दोस्तों सारे सीजन्स या सारी ऋतुएं, सारी ऋतुएं शुष्क होंगी? नहीं भाई। ग्रीष्म ऋतु में वर्षा की मात्रा जैसे जैसे अपने राजस्थान में पश्चिम से पूर्व की ओर बढ़ते हैं वर्षा की मात्रा बढ़ती चली जाती है, आर्द्रता बढ़ती चली जाती है। तो मुख्यतः कौन सी ऋतु यहां पर शुष्क होगी? शीत ऋतु शुष्क होगी। और तापमान कैसा होगा दोस्तों? तापमान उच्चतम तापमान ही होगा। कैसे? क्योंकि एक तो राजस्थान का पश्चिमी क्षेत्र आ जाता है इसमें, ठीक है, और अगर आप, और अगर आप ग्रीष्म ऋतु की को याद करें तो राजस्थान में पूर्वी भाग में भी, पूर्वी भाग में भी पत्थरों या चट्टानों की अधिकता के कारण गर्मी बहुत ज्यादा रहती है। तो तापमान कैसा होगा? उच्चतम तापमान ही होगा दोस्तों। तो देखिए अर्ध शुष्क है, क्या है दोस्तों? अर्ध शुष्क क्षेत्र है। वर्षा की मात्रा कितनी रहती है? 25 से 75 सेंटीमीटर, ठीक है। अगर आप वर्षा ऋतु को ढंग से पढ़ेंगे तो आपको स्पष्ट हो जाएगा। वर्षा की मात्रा इस क्षेत्र में कितनी रहती है? 25 से 75 सेंटीमीटर औसत वार्षिक वर्षा। तो अर्ध शुष्क क्षेत्र है, तो अर्ध शुष्क के लिए दोस्तों कौन सा संकेताक्षर आएगा? डी उपयोग में लेंगे। उच्चतम तापमान है तो डी ए डैश, और केवल शीत ऋतु शुष्क होती है तो यहां से क्या लेंगे? सॉरी, शीत ऋतु शुष्क होती है तो यहां से क्या लेंगे? स्मॉल डब्ल्यू। तो देखिए डी ए डैश और स्मॉल डब्ल्यू। ठीक है दोस्तों, तो आई होप्स आपको समझ में आ गया होगा कि ये संकेताक्षर क्यों लिए हैं हमने। अब देखिए दोस्तों, तीसरे क्षेत्र पे चलते हैं। तीसरा क्षेत्र क्या है दोस्तों? उच्च ताप रहता है। देखिए हरियाली ज्यादा है, नहरी इलाका हो गया है, हरियाली बहुत ज्यादा है, ठीक है, तो गर्मी जो है वो या पूरे साल भर का जो तापमान है वो उच्चतम ना होकर थोड़ा कम होता है। यहाँ पर तापमान थोड़ा सा कम होता है। इसकी वजह क्या मान सकते हो? हरियाली को मान सकते हो, हरा भरा क्षेत्र है हो गया है, नहरी इलाका है, वनस्पति ज्यादा है। तो देखिए दोस्तों, तापमान के आधार पर कैसा क्षेत्र है वो? उच्च ताप क्षेत्र है। वर्षा के आधार पर दोस्तों कैसा क्षेत्र है? अर्ध शुष्क है। देखिए ये शुष्कतम राजस्थान है, उसके इधर अर्ध शुष्क राजस्थान ही मिलता है। और बेसिकली आपको पता है गंगानगर हनुमानगढ़ क्षेत्र जो है उसकी बात हो रही है, तो अर्ध शुष्क क्षेत्र है, ठीक है। और कौन सी ऋतु मुख्यतः शुष्क होगी? क्या सारा साल भर यहां पर शुष्क होगा या केवल शीत ऋतु शुष्क होगी? शीत ऋतु शुष्क होती है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए देखते हैं। अर्ध शुष्क है तो कैपिटल डी उपयोग में लेंगे, ठीक है। उच्च ताप है तो कैपिटल बी डैश उपयोग में लेंगे, और केवल शीत ऋतु शुष्क है इसलिए स्मॉल डब्ल्यू उपयोग में लेंगे। तो डी, कैपिटल बी डैश और स्मॉल डब्ल्यू, इन संकेताक्षरों की सहायता से इस क्षेत्र को दर्शाया जा सकता है। ठीक है दोस्तों, I hope समझ में आ रहा होगा। देखिए अपना दिमाग नहीं उपयोग में लेना है, थानवट ने जो बोला है उसको यहां पर अप्लाई करना है। चलिए चौथा क्षेत्र लेते हैं। आपको अच्छे से पता है मैं किस क्षेत्र की बात कर रहा हूं, दक्षिण और दक्षिण पूर्वी राजस्थान की। तो ये क्षेत्र कैसा होगा दोस्तों? वार्षिक वार्षिक वर्षा के आधार पर आपको क्या लगता है? क्या ये शुष्कतम होगा? नहीं। क्या ये अर्ध शुष्क होगा? नहीं। क्या ये उप आर्द्र होगा? हाँ भाई, ये क्षेत्र क्या होगा? उप आर्द्र होगा। यहां पर पिचहत्तर से डेढ़ सौ सेंटीमीटर तक औसत वार्षिक वर्षा देखने को मिलेगी, क्योंकि राजस्थान में सर्वाधिक वर्षा इसी क्षेत्र में देखने को मिलती है। तो ये क्षेत्र कैसा होगा? थानवट के अनुसार उप आर्द्र। तो उप आर्द्र क्षेत्र है तो क्या सारी ऋतुएं शुष्क होगी? नहीं भाई। क्या शीत ऋतु शुष्क होगी? हाँ, तो शीत ऋतु शुष्क रहेगी। तापमान कैसा रहेगा? पठारी क्षेत्र होने की वजह से दोस्तों, पठारी क्षेत्र होने की वजह से और कर्क रेखा के निकटता की वजह से यह क्षेत्र थानवट के अनुसार कैसा रहेगा? उच्चतम तापमान वाला क्षेत्र रहेगा। कैसा रहेगा?
उच्चतम तापमान वाला क्षेत्र रहेगा। तो चलिए देखते हैं कौन से संकेताक्षर इसके लिए उपयोग में आएंगे। उप आर्द्र कैपिटल सी, उच्चतम तापमान कैपिटल ए डैश और शीत ऋतु शुष्क स्मॉल डब्ल्यू, तो capital C A dash small W. अब देखिए दोस्तों, यहां पर अपना जो पहले का नॉलेज है उसको अप्लाई नहीं करना है, थानवट के अनुसार जो चीजें हैं उनको यहां पर लागू करना है। तो अगर आपने ये दो टेबल्स और ये छोटी सी एक ये टेबल याद कर ली है, ये तीनों टेबल्स याद कर ली है, तो कुछ नहीं करना, अपने को इन चीजों को यहां पर लागू करना है और जैसा मैंने समझाया है उसको एज ए ट्रिक या एज ए कंसेप्ट बिल्कुल याद कर लो अपने। ठीक है दोस्तों, थोड़ा सा और देखते हैं अपने। देखिए दोस्तों, पहला क्षेत्र लिया था अपने ने कौन सा, कैपिटल ई ए डैश और स्मॉल डी। ठीक है, तो देखिए दोस्तों, ये क्षेत्र बेसिकली इस तरीके से भी आप याद कर सकते हो। ये क्षेत्र राजस्थान का कौन सा है, उष्ण मरुस्थलीय जलवायु वाला पश्चिमी राजस्थान का क्षेत्र। तो आपको पता ही है, उष्ण मरुस्थलीय जलवायु वाला पश्चिमी राजस्थान का क्षेत्र। ठीक है दोस्तों, इसके बाद अपने बात करते हैं capital D capital A dash W की। ये क्षेत्र कौन सा है दोस्तों, इसकी बात कर रहा हूं मैं, अर्ध मरुस्थलीय। तो आपको अच्छे से पता है, शुष्कतम मरुस्थल के बाद अर्ध अर्ध मरुस्थलीय क्षेत्र आता है। अर्ध मरुस्थलीय एवं सीमांत क्षेत्र। सीमांत मतलब देखिए ज्यादातर राजस्थान की सीमा को कवर कर रहा है, ये राजस्थान की सीमा को कवर कर रहा है, तो सीमांत क्षेत्र। इसके बाद बात करते हैं अपने तीसरे क्षेत्र की दोस्तों, capital D capital B dash W की। ठीक है, तो इसमें कौन सा आ रहा है, उत्तरी राजस्थान के क्षेत्र। ठीक है दोस्तों, चलिए capital C capital A dash W इसकी बात करते हैं तो अपने को अच्छे से पता है दक्षिण और दक्षिण पूर्वी राजस्थान। तो I hope दोस्तों थानवट का जो वर्गीकरण है वो आपको समझ में आया होगा। समझ में नहीं भी आ रहा है, थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स लग रहा है, तो कुछ नहीं करना, इन दो टेबल्स को याद करना है, इसके साथ इस तीसरी छोटी टेबल को याद करना है, एक कंसेप्ट याद रखना, कैप, कैपिटल ई के साथ स्मॉल डी आएगा ही आएगा, और कुछ नहीं करना, यहाँ से थोड़े से कंसेप्ट डेवलप करने हैं, उनको उठाकर इस मैप पे रख देना है। बस ये लाइंस याद कर लेना किस तरीके से हमने राजस्थान को चार भागों में बांटा है। नक्शे याद करने पड़ेंगे, कोपेन में भी आपको नक्शा याद करना पड़ेगा और यहां भी आपको नक्शा याद करना पड़ेगा। कंसेप्ट बना के याद करना, उसके बाद इसको रट लेना दोस्तों।
उसके बाद इसको रट लेना, लेकिन पहले थोड़ा सा कंसेप्ट बना के याद करने की कोशिश करना, क्योंकि जब आप ऐसा करोगे तो आपको इसको समझने में आसानी होगी और जब आप इसे समझ जाओगे तब रटने में आसानी रहेगी। तो मैं थोड़ा सा साइड हो रहा हूं, जो भी डायग्राम, जो भी टेबल या जो भी पॉइंट आपको नोट डाउन करना है, नक्शा बनाना है, वो आप बना लीजिए। और उसके बाद अपने टिवर्थी का वर्गीकरण करते हैं, वो इतना ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, उसमें सीधा नक्शे पर टिवर्थी का जो वर्गीकरण है उसे अप्लाई करेंगे और नक्शे की सहायता से ही याद करेंगे और राजस्थान के पांच जलवायु क्षेत्रों को वापस से नक्शे में अपने दर्शाएंगे और याद करने की कोशिश करेंगे। तो मैं साइड में हो रहा हूं, जो भी पॉइंट्स हैं आपको नोट डाउन करने हैं वो नोट डाउन कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और अब अपने देखेंगे टिवर्थी का वर्गीकरण और राजस्थान के सामान्य जलवायु प्रदेश कितने हैं, टोटल पांच। ठीक है, देखिए दोस्तों इन दोनों को ही अपने राजस्थान के नक्शों की सहायता से समझेंगे और याद करने का प्रयास करेंगे। देखिए दोस्तों, अपने ने इससे पहले कोपेन का वर्गीकरण किया, उसके कंसेप्ट को समझा, उसे राजस्थान के नक्शे पर लागू किया। ठीक है, इसी तरीके से अपने ने थानवर्ट के वर्गीकरण को किया, उसके कंसेप्ट को समझा, थोड़ा अपने कंसेप्ट बनाए, ठीक है, एक ट्रिक बनाई और उसकी सहायता से फिर अपने ने याद करने की कोशिश की। लेकिन टिवर्थी का जो वर्गीकरण है दोस्तों, उसको मैं सीधे ही राजस्थान के नक्शे से याद करा रहा हूं और आपको अच्छे से पता है कोपेन, थानवर्ट और टिवर्थी तीनों ने ही संकेताक्षरों के माध्यम से विश्व, पूरे विश्व को भिन्न भिन्न जलवायु प्रदेशों में बांटा है। तो इसे सीधा आप नक्शे की सहायता से याद करें दोस्तों, ठीक है, आसानी से याद हो जाएगा, उतना ज़्यादा डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है। तो देखिए यहाँ पर भी दोस्तों राजस्थान के नक्शे को मैंने इन रेखाओं की सहायता से चार भागों में बांट रखा है। कितने भागों में बांटा है? चार भागों में। सबसे पहले अपने पहला भाग लेते हैं, आपको अच्छे से पता है यहाँ लगभग क्या है, 25 सेंटीमीटर सम वर्षा रेखा या 25 centimetre iso, 25 centimetre iso height line. और इसके, और इसके पश्चिम का जो राजस्थान है कैसा है, शुष्कतम, शुष्कतम मरुस्थलीय क्षेत्र है। ठीक है दोस्तों, तो देखिए ये क्या है भाई, उष्ण मरुस्थलीय जैसलमेर और पश्चिमी BIKANER. क्या है, उष्ण, तापमान उच्च रहता है, उष्ण मरुस्थलीय जैसलमेर और पश्चिमी BIKANER, ये याद रखना है आपको। और संकेताक्षर क्या याद रखने हैं, capital B small W H, B W H. ठीक है दोस्तों, इसके बाद देखिए 25 सेंटीमीटर समवर्षा रेखा और लगभग यहां पर है अरावली क्षेत्र। इन दोनों के बीच का जो दोस्तों, इन दोनों के बीच का जो क्षेत्र है वो क्या है? अर्ध शुष्क मरुस्थलीय क्षेत्र या राजस्थान बांगड़ कहलाता है। थोड़ा सा अगर आप याद करने की कोशिश करोगे तो ठीक है। देखिए तो इसको हमने सेकंड नंबर दिया है और संकेताक्षर क्या है? कैपिटल बी स्मॉल एस और एच, बी एस एच, ठीक है दोस्तों। देखिए कुछ क्षेत्र क्या है? उष्ण है और कुछ क्षेत्र इसके क्या है? अर्ध उष्ण है। तो उष्ण और अर्ध उष्ण, ठीक है दोस्तों। और स्टेपी जलवायु, तो याद करो एक टेबल बनाई थी मैंने जलवायु प्रदेशों, भौतिक प्रदेशों की, और उसमें जलवायु प्रदेश भी दर्शाए थे और उसके साथ साथ वनस्पति दर्शाई थी। तो मैंने राजस्थान बांगड़ क्षेत्र में या अर्ध शुष्क मरुस्थलीय क्षेत्र में वनस्पति कौन सी लिखवाई थी दोस्तों? कंटीली झाड़ीनुमा स्टेपी जलवायु, तो स्टेपी वनस्पति एक तरीके की, ठीक है। तो देखिए उष्ण और अर्ध उष्ण स्टेपी जलवायु के मध्य पश्चिमी और उत्तरी राजस्थान के क्षेत्र, मध्य राजस्थान आ जाता है इसमें, ठीक है, पश्चिमी राजस्थान आ जाता है और उत्तरी राजस्थान। तो बेसिकली मध्य, पश्चिमी और उत्तरी राजस्थान, उत्तरी राजस्थान के क्षेत्र, और क्या याद रखना है? उष्ण और अर्ध उष्ण स्टेपी जलवायु क्षेत्र और इसके संकेताक्षर। चलिए दोस्तों तीसरे भाग में आते हैं, <coughs> सॉरी तीसरे भाग में आते हैं। संकेताक्षर क्या है? कैपिटल ए और स्मॉल डब्ल्यू, कैपिटल ए और स्मॉल डब्ल्यू। देखिए दोस्तों इसके संकेताक्षर याद करते समय थोड़ा सा इसका कंपेयर कोपेन से और और थानवर्ड से करना, तो थोड़ा याद हो जाएगा आसानी से, ठीक है। तो कैपिटल ए और डब्ल्यू, ए डब्ल्यू, और अपने को अच्छे से पता है कि पूर्वी राजस्थान की बात हो रही है लगभग लगभग। तो उष्ण कटिबंधीय, उष्ण कटिबंधीय, देखिए चट्टानी जो पथरीला इलाका है, चट्टानी इलाका, इस वजह से गर्म रहता है ये इलाका। उष्ण कटिबंधीय आर्द्र जलवायु और वर्षा अधिक होती है, अपने को अच्छा से, अच्छे से पता है। पश्चिम से पूर्व की ओर वर्षा की मात्रा बढ़ती चली जाती है, लेकिन ग्रीष्म काल में इस भाग में भी गर्मी पड़ती है क्योंकि पठारी क्षेत्र है और पहाड़ भी है, तो एक तरीके से चट्टानी भाग है। उष्ण कटिबंधीय आर्द्र जलवायु क्षेत्र और संकेताक्षर ए डब्ल्यू। फोर्थ, आसानी से आराम से याद करें दोस्तों, याद हो जाएगा। चौथा भाग जो है अपने को अच्छे से पता है किसकी बात कर रहे हैं अपने, दक्षिणी और दक्षिण पूर्वी राजस्थान, ठीक है। तो एक तो अर्ध उष्ण है, क्या है? अर्ध उष्ण है, इस तरीके से कर लीजिए। यहां पर लगभग कर्क रेखा है, कर्क रेखा के नीचे वाला भाग उष्ण है और ऊपर वाला थोड़ा सा क्या है, थोड़ा सा उष्ण से कम हो जाता है, उपोष्ण हो जाता है, तो इसे अर्ध उष्ण बोल दिया यहाँ पे। तो अर्ध उष्ण और आर्द्र क्षेत्र है, बारिश सर्वाधिक इसी क्षेत्र में होती है राजस्थान में, ठीक है। तो अर्ध उष्ण आर्द्र क्षेत्र, देखिए उष्ण आर्द्र क्षेत्र कह सकते हो इसे, उष्ण आर्द्र जलवायु, अर्ध उष्ण आर्द्र जलवायु, ठीक है, क्योंकि यहां पर वनस्पति के लिहाज से मान लो, वर्षा के लिहाज से मान लो, यहां पर इस इस भाग में इस भाग की तुलना में आर्द्रता ज्यादा होगी, तो गर्मी भी थोड़ी क्या होगी, कम होगी। तो ये क्या है, अर्ध उष्ण, ये उष्ण आर्द्र, ये अर्ध उष्ण आर्द्र क्षेत्र, वर्षा की अधिकता पाई जाती है। माउंट आबू क्षेत्र भी इसी में होगा, झालावाड़ भी यही है। और इसके संकेताक्षर क्या हैं दोस्तों, कैपिटल सी स्मॉल ए और small W, C A W, ठीक है दोस्तों। तो इस तरीके से हम टिवर्थी के वर्गीकरण को याद कर सकते हैं। और अगर आपने पहला वीडियो जो राजस्थान के भूगोल का, राजस्थान की ज्योग्राफी का पहला वीडियो देखा है, तो आपको अच्छे से पता है कि राजस्थान में कौन सा जिला कहां पर स्थित है। तो थोड़ा सा आप आइडिया भी लगा सकते हो कि इन संकेताक्षरों की सहायता से जो ये चार जलवायु क्षेत्र दर्शाए हैं, इनमें कौन-कौन से जिले आते हैं, ठीक है दोस्तों। तो टिवर्थी में बस आप इतना ही करें, थोड़ा सा नक्शे की सहायता से याद कर लें, आसानी से आपको याद हो जाएगा। चलिए अब आते हैं दोस्तों अपने राजस्थान के सामान्य जलवायु प्रदेशों पर। तो आपको अच्छे से पता है दोस्तों कि राजस्थान को चार भौतिक खंडों में, ठीक है, चार फिजिकल डिविजन्स में बांटा गया है। उत्तर पश्चिमी रेतीला मैदान, ठीक है, उसके बाद में अरावली क्षेत्र, उसके बाद में पूर्वी मैदान और दक्षिण पूर्वी पठारी क्षेत्र। तो ये तो है फिजिकल डिविजन्स या भौतिक विभाजन जो चार खंडों में बंटा हुआ है राजस्थान। लेकिन मैंने बहुत बार बताया आपको, जलवायु की दृष्टि से राजस्थान जो है वो पांच भागों में बंटा हुआ है। कितने भागों में बंटा हुआ है? पांच भागों में बंटा हुआ है। और आपके सामने ये पांच भाग मैंने नक्शे में दर्शा रखे हैं। इनके अंदर अलग-अलग कुछ ना कुछ इसमें डॉट, कुछ डिजाइन्स बनाए हैं अलग-अलग, यहाँ डॉट बनाए हैं, यहाँ डैश डैश, यहाँ पर इस तरीके की रेखाएं, यहाँ पर लेटी हुई रेखाएं, यहाँ पर प्लस के निशान, ताकि आपको थोड़ा सा स्पष्ट हो जाए और पांचों भाग आपको अलग-अलग दिख जाए। तो देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं इस भाग की। ये क्या है? शुष्क प्रदेश। क्या है दोस्तों? शुष्क प्रदेश। उसके बाद ये जो भाग दर्शाया है मैंने, ये क्या है? अर्ध शुष्क प्रदेश, अर्ध शुष्क स्टेपी जलवायु क्षेत्र, ठीक है दोस्तों। इसके बाद ये अरावली वाला क्षेत्र आ जाता है, आपको पता है। ये कैसा है? उप आर्द्र। कैसा है? उप आर्द्र।
ठीक है, आप ये सब कुछ कर चुके हो। अगर आपने पहले की वीडियोस देखे हैं तो आपको अच्छे से पता है कि राजस्थान में उत्तर पश्चिम से दक्षिण पूर्व की ओर जाने पर आर्द्रता बढ़ती चली जाएगी। शुष्कतम या शुष्क, अर्ध शुष्क, उप आर्द्र, तो ये क्या होगा? आर्द्र, आर्द्र जलवायु प्रदेश। और दक्षिण पूर्व में जाएंगे तो आगे क्या आ जाएगा? उष्ण आर्द्र, या इसे अपने अति आर्द्र भी कहते हैं। क्या कहते हैं? अति आर्द्र भी कहते हैं। ये क्या हो जाएगा? पांचवें नंबर पे। तो इस प्रकार राजस्थान को हम पांच जलवायु प्रदेशों में बांटते हैं। ठीक है, अब नक्शे की सहायता से थोड़ी बहुत इनके बारे में फैक्ट्स याद रखने की कोशिश करते हैं दोस्तों। तो सबसे पहले लेते हैं अपने शुष्क प्रदेश। देखिए, उत्तर पश्चिमी रेतीले मैदान को याद करो दोस्तों। उत्तर पश्चिमी रेतीला मैदान लगभग ये क्षेत्र है। उत्तर पश्चिमी रेतीले मैदान को 25 सेंटीमीटर समवर्षा रेखा दो भागों में बांटती है। कुछ याद आ रहा है? 25 सेंटीमीटर समवर्षा रेखा के 25 सेंटीमीटर समवर्षा रेखा के पश्चिम का भाग क्या है? शुष्क क्षेत्र। और 25 सेंटीमीटर से पूर्व और अरावली के बीच का जो क्षेत्र है वो क्या है? अर्ध शुष्क। तो अपने किसकी बात कर रहे हैं सबसे पहले? शुष्क प्रदेश की, या इसे मरुस्थलीय प्रदेश भी बोल सकते हैं दोस्तों। और क्या है ये? 25 सेंटीमीटर समवर्षा रेखा से पश्चिम का भाग है। ठीक है, जलवायु कैसी होगी? अति शुष्क जलवायु होगी यहाँ की। जलवायु कैसी? अति शुष्क जलवायु। ग्रीष्म काल में यहाँ तापमान जो है वो 45 से 50 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच जाता है। देखिए, ये चीजें वापस से समझाने का अपने कोई मतलब नहीं है, अपने इन चीजों को डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं, यहाँ सिर्फ याद करेंगे। अच्छा, ये मैंने लिखा है आंधियां, तो आपको पता है ग्रीष्म काल में यहाँ तेज मिट्टी युक्त पवनें चलती हैं, जिन्हें क्या कहते हैं? आंधियां कहते हैं। और अगर ये घुमावदार आंधियां जो होती है उन्हें क्या कहते हैं? बबुलिया या फुतालिया कहते हैं। आपको याद है ये सब। तो ग्रीष्म काल में तापमान कितना पहुंच जाता है दोस्तों? 45 डिग्री से 50 डिग्री सेंटीग्रेड तक। और क्या विशेषता है? आंधियां यहाँ की ग्रीष्म काल की विशेषता है। शीतकाल में जो तापमान है दोस्तों वो 0 से 8 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच जाता है। और मैंने एक चीज और लिखी है यहाँ पे, चक्रवातीय वर्षा। तो ये पश्चिमी, पश्चिमी विक्षोभ से होने वाली वर्षा है जो मुख्यतः पश्चिमी राजस्थान में दिसंबर और जनवरी के माह में होती है, जो गेहूं और चने जैसे रबी की फसलों के लिए लाभदायक है, जिसे गोल्डन शॉवर्स, जिसे गोल्डन शॉवर्स या सुनहरी बूंदे भी कहते हैं, आपको याद आ रहा होगा। ठीक है, वर्षा क्या है भाई? वर्षा काल में या पूरे साल भर में वार्षिक औसत वर्षा बहुत ही कम होती है। ठीक है, कितनी? 25 सेंटीमीटर समवर्षा रेखा के पश्चिम का क्षेत्र है, तो आपको अच्छे से पता है 25 सेंटीमीटर से कम औसत वार्षिक वर्षा। ठीक है, अच्छा, दैनिक व वार्षिक तापांतर बहुत पाया जाता है, इसकी बात करेंगे अपने। उससे पहले अपने देख लेते हैं कि इस प्रकार की जो जलवायु है वो राजस्थान के कौन-कौन से जिलों में हमें देखने को मिलती है। तो दोस्तों देखिए, एक तो ये है कि अगर आपको नक्शा याद है तो कुछ जिले तो आपको ऐसे याद हो जाएंगे, कुछ जो है वो जिले यहाँ नहीं पड़ते हैं लेकिन वहाँ जलवायु जो है वो ऐसी ही है। ठीक है, तो ये आपको थोड़ा सा याद करना पड़ेगा। जैसलमेर, बाड़मेर, BIKANER, तो ये तो आपको याद हो जाएगा, हाँ भी यहाँ BIKANER है, यहाँ जैसलमेर है, यहाँ लगभग बाड़मेर है, तो ये तीन नाम तो याद हो जाएंगे। जैसलमेर, बाड़मेर, BIKANER. देखिए गंगानगर जो है, गंगानगर हालांकि मैंने यहाँ, यहाँ है गंगानगर, आप सोचोगे अर्ध शुष्क में, लेकिन आप यहाँ पर भी याद रखें गंगानगर। और आपको अच्छे से पता है सर्वाधिक आंधियां कहीं राजस्थान के किस जिले में चलती है, सर्वाधिक आंधियां राजस्थान के किस जिले में चलती है, आंसर अपना क्या होगा, गंगानगर। और देखिए दोस्तों चूरू, और क्या है चूरू, सर्वाधिक ग्रीष्मकाल में सर्वाधिक तापमान कौन से जिले में होता है, चूरू में, कितना, 50 डिग्री सेंटीग्रेड तक। और शीतकाल में न्यूनतम तापमान कौन से जिले में होता है, वो भी चूरू, कितना, माइनस दो डिग्री सेंटीग्रेड तक। अब देखिए दोस्तों जैसलमेर में, जैसलमेर में बलुई मिट्टी है, रेतीली मिट्टी है, जल्दी गर्म होती है ग्रीष्मकाल में, ठीक है। दिन के समय सूर्य की ऊष्मा को ज़्यादा अवशोषित करेंगी क्योंकि इसके कणों के आकार बड़े होते हैं, तो इनका जो सरफेस एरिया होता है वो क्या होता है, ज़्यादा होता है, तो ऊष्मा का ज़्यादा अवशोषण होता है, ठीक है। तो जल्दी गर्म हो जाते हैं, मिट्टी जल्दी गर्म होती है, रेतीली मिट्टी या फिर रेगिस्तानी मिट्टी। रात के समय जैसे ही सूरज ढल जाएगा, ये ऊष्मा को जितनी तेजी से ग्रहण करते हैं उतनी ही तेजी से ऊष्मा को छोड़ भी देते हैं, उत्सर्जन भी उतनी ही तेजी से होता है। कोई भी वस्तु जितनी तेजी से गर्म होती है उतनी ही तेजी से ठंडी भी होती है। तो ये मिट्टी जो है जैसलमेर में, ये रात को तेजी से ठंडी हो जाएगी, तो रात में ठंडी हवा चलती है दोस्तों। तो गर्मियों में दिन और रात का जो तापमान है उसमें अंतर पाया जाता है। तो सर्वाधिक दैनिक तापांतर जो है वो कौन से जिले में देखने को मिलता है, जैसलमेर में। और अभी मैंने कहा चूरू में शीतकाल में न्यूनतम तापमान देखने को मिलता है राजस्थान में, कितना, माइनस दो डिग्री सेंटीग्रेड। और ग्रीष्मकाल में अधिकतम तापमान भी चूरू में देखने को मिलता है, जिले की बात कर रहा हूं मैं, 50 डिग्री सेंटीग्रेड। तो वार्षिक तापांतर भी सर्वाधिक कौन से जिले में होगा, चूरू। तो इसीलिए मैंने यहाँ पे लिखा है दैनिक व वार्षिक तापांतर, लेकिन आप इसे इस तरीके से याद रखें, सर्वाधिक, आप इसे इस तरीके से याद रखें, सर्वाधिक दैनिक व वार्षिक तापांतर वाला क्षेत्र या जलवायु क्षेत्र। ठीक है दोस्तों, तो I hope आपको शुष्क प्रदेश या मरुस्थलीय प्रदेश समझ में आ गया होगा। फैक्ट्स आप याद कर लें। थोड़ा सा बस ये है कि गंगानगर और चूरू जो है वो भी आपको याद रखना है, भले ही नक्शे के हिसाब से वो इस क्षेत्र में नहीं आते हैं, लेकिन गंगानगर और चूरू में जलवायु है वो इस तरह की ही जलवायु है। ठीक है, चलिए दूसरे नंबर की अर्ध शुष्क स्टेपी जलवायु प्रदेश। अर्ध शुष्क जलवायु क्षेत्र और एक तरीके से वहां ऐसा क्षेत्र जहां स्टेपी वनस्पति वेजिटेशन पाई जाती है। ठीक है दोस्तों, आपको अच्छे से पता है हम किसकी बात कर रहे हैं। 25 सेंटीमीटर समवर्षा रेखा से पूर्व का और अरावली से पश्चिम का जो भाग है, ठीक है, और इसे राजस्थान बांगर भी कहते हैं। चलिए देखते हैं ग्रीष्मकाल में। ग्रीष्मकाल में दोस्तों यहाँ जो तापमान है वो 36 से 42 डिग्री सेंटीग्रेड या 36 से 42 डिग्री सेल्सियस तक देखने को मिलता है। शीतकाल में जो तापमान है दोस्तों वो है 10 डिग्री से 17 डिग्री सेल्सियस और वर्षा जो है वो 25 से 50 सेंटीमीटर औसत वार्षिक वर्षा देखने को मिलती है। और आपको अच्छे से पता है 25 सेंटीमीटर समवर्षा रेखा और अरावली जहां शुरू होता है वहां कौन सी समवर्षा रेखा है, 50 सेंटीमीटर समवर्षा रेखा है। तो इसी के बीच में यहाँ औसत वार्षिक वर्षा भी आपको आसानी से याद हो जाएगी। तापमान ग्रीष्मकाल शीतकाल तापमान भले ही याद ना रखना दोस्तों, लेकिन वर्षा जो है वो याद रखना, वो पूछा जा सकता है। कौन से ऐसे जिले हैं जिसमें इस प्रकार की जलवायु मुख्य रूप से पाई जाती है? हालांकि आपको लगभग लगभग जिलों का अंदाजा है कौन से जिले यहाँ पाए जाते हैं, लेकिन वो जिले जहां मुख्यतः इस प्रकार की जलवायु पाई जाती है या वो जिले जहां से आपको इस प्रकार की जलवायु याद रखनी है वो हैं जालोर, पाली, जोधपुर का पूर्वी भाग, नागौर और सीकर और झुंझुनू। देखिए दोस्तों, जालोर आपको याद हो जाएगा, पाली लगभग यही है, जोधपुर यही है, ठीक है, नागौर भी आपको याद हो जाएगा आसानी से, ठीक है। BIKANER अपने ने इधर इंक्लूड कर लिया तो अब नागौर रह गया, और ऊपर अगर अपने चूरू, चूरू जो है वो भी इधर इंक्लूड कर लिया तो शेखावाटी के सीकर और झुंझुनू अपने बाकी रह गए। तो ये वो मुख्य जिले हैं जिसमें इस प्रकार की जलवायु देखने को मिलती है। जालोर, पाली, जोधपुर का पूर्वी भाग, जोधपुर का पूर्वी भाग, नागौर, सीकर और झुंझुनू। ठीक है दोस्तों, चलिए तीसरा भाग उप आर्द्र जलवायु प्रदेश। तो देखिए मोटा मोटा अनुमान तो अपने ये लगा लेते हैं कि अपने किसकी बात कर रहे हैं, अरावली पर्वतीय क्षेत्र की बात कर रहे हैं। ठीक है, तो अपने को एक पता चल जाएगा कि वार्षिक वर्षा कितनी होगी, 50 से 60 सेंटीमीटर औसत वार्षिक वर्षा होगी। ठीक है, तो अपने अब बात कर रहे हैं उप आर्द्र जलवायु प्रदेश की, अरावली पर्वतीय क्षेत्र की मुख्यतः।
ये यहाँ थोड़ा सा मैंने एक तीर का निशान गलत लगा दिया था, अपने अभी सही कर लेंगे। हाँ तो दोस्तों ग्रीष्म काल में यहाँ तापमान कितना रहता है? लगभग 28 डिग्री सेंटीग्रेड से 36 डिग्री सेंटीग्रेड तक। शीतकाल में यहाँ 12 से 18 डिग्री सेंटीग्रेड तक तापमान रहता है। और औसत वार्षिक वर्षा कितनी है दोस्तों? 50 सेंटीमीटर से 60 सेंटीमीटर तक की। और अगर आपने वर्षा ऋतु वाला जो अपना जो वीडियो है वो अच्छे से देखा है तो आप जो अपनी वर्षा रेखाएं हैं वो किस प्रकार अपने नक्शे में दर्शा सकते हैं विभिन्न वर्षा रेखाओं को, सम वर्षा रेखाओं को। और अगर आपको नक्शा याद है तो आपको ये याद करने में एक परसेंट की भी दिक्कत नहीं होगी दोस्तों। तो अगर अब तक आपने इससे पहले के वीडियो नहीं देखे हैं जलवायु वाले तो वो ज़रूर देखिएगा। चलिए, तो ग्रीष्म काल में, शीतकाल में तापमान देख लिया, मेन चीज़ वर्षा मत भूलना। अच्छा, वो कौन से जिले हैं जहां मुख्यतः इस प्रकार की जलवायु पाई जाती है? वो है सीकर का पूर्वी भाग, लगभग सीकर यहाँ आ जाता है तो उसका पूर्वी भाग, जयपुर आ जाएगा, दौसा आ जाएगा और दोस्तों अजमेर। तो ये जो जिले हैं वो आपको मुख्य रूप से याद रखने हैं जहां पर इस प्रकार की जलवायु मेनली पाई जाती है। सीकर का पूर्वी भाग, जयपुर, दौसा और अजमेर। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। अपना जो चौथा जलवायु क्षेत्र है वो है एक्चुअली में ये, थोड़ा सा मैंने शुरुआत में तीर का निशान गलत लगा दिया था, हाँ ये वाला क्षेत्र, ठीक है। तो आपको अच्छे से पता है मोटे मोटे तौर पर मैं किसकी बात कर रहा हूं, राजस्थान के पूर्वी मैदान की बात कर रहा हूं, ठीक है। तो यहां पर जलवायु कैसा जलवायु कैसी जलवायु पाई जाती है पूर्वी मैदान में, आपको अच्छे से पता है, आर्द्र जलवायु, ठीक है। तो ये है आर्द्र जलवायु प्रदेश। ग्रीष्म काल में दोस्तों यहां तापमान रहता है 30 डिग्री से 34 डिग्री सेल्सियस तक। कितना रहता है दोस्तों? 30 डिग्री से 34 डिग्री सेल्सियस तक। वर्षा, अच्छा शीत ऋतु सामान्य रहती है तो अपने याद यहां पर मैंने नहीं लिखी है। वर्षा आपको मेनली याद रखनी है 60 से 80 सेंटीमीटर तक। फिर से कह रहा हूं, अगर आपने वर्षा ऋतु वाला वीडियो देखा है, वो मेरे हिसाब से अपना तीसरा या चौथा वीडियो होगा जलवायु पर जो अपने ने बनाया है, ठीक है। और इस वीडियो की शुरुआत में मैंने बताया अभी है, अभी मुझे याद नहीं आ रहा एक बार, तो उसमें हमने समवर्षा रेखाओं का वितरण जो है वो नक्शे में याद किया है। अगर आपको याद है तो वो चीज़ आसानी से आपको याद हो जाएगी। तो वर्षा कितनी, औसत वार्षिक वर्षा कितनी, 60 से 80 सेंटीमीटर औसत वार्षिक वर्षा। ऐसे कौन से जिले हैं जिनमें मुख्य रूप से इस प्रकार की जलवायु पाई जाती है, आपको याद रखने हैं, वो है अलवर। अगर आप नक्शे में जिलों को, आपने नक्शे में जिलों को याद कर रखा है तो आपको आसानी से अंदाज़ा लग जाएगा। अलवर, भरतपुर, धौलपुर, ठीक है, सवाई माधोपुर, टोंक, बूंदी, राजसमंद, चित्तौड़गढ़ का दक्षिणी भाग। देखिए फिर से देखिए, अलवर, भरतपुर, धौलपुर, सवाई माधोपुर, राजसमंद, टोंक, बूंदी, राजसमंद और चित्तौड़गढ़ का दक्षिणी भाग। ठीक है दोस्तों, तो ये वो मुख्य क्षेत्र या जिले हैं जहां पर इस प्रकार की जलवायु पाई जाती है। चलिए पांचवां, पांचवां जलवायु क्षेत्र, लेकिन अपने किसकी बात कर रहे हैं? मुख्यतः अपने कर रहे हैं दक्षिण और दक्षिण पूर्वी राजस्थान की बात। किसकी बात कर रहे हैं? दक्षिण और दक्षिण पूर्वी राजस्थान की बात। कर्क रेखा लगभग यहीं से गुजरती है। कर्क रेखा के आसपास का, आसपास की जलवायु कैसी है? उष्ण जलवायु है, तो इसे इस तरीके से याद कर लें, उष्ण और आर्द्रता बहुत अधिक है, सर्वाधिक इसी क्षेत्र में है, तो उष्ण आर्द्र जलवायु प्रदेश या इसे अति आर्द्र जलवायु प्रदेश के रूप में भी आप याद रख सकते हो। चलिए दोस्तों, ग्रीष्मकाल में तापमान, तापमान थोड़ा ज्यादा हो जाता है यहाँ पे, कितना? लगभग 40 डिग्री सेंटीग्रेड तक, ठीक है। और वर्षा, वर्षा सर्वाधिक इसी क्षेत्र में कितनी? 80 से 100 सेंटीमीटर तक। अच्छा देखिए, ये जो क्षेत्र है वो माउंट आबू का क्षेत्र दर्शाया है मैंने। देखिए यहाँ पे ये क्षेत्र और साथ में थोड़ा सा क्षेत्र इधर भी दर्शाया है, प्लस प्लस के निशान लगे हुए हैं। तो ये माउंट आबू का क्षेत्र अपनी ऊंचाई के कारण वर्षा प्राप्त करता है, सर्वाधिक वर्षा प्राप्त करता है और राजस्थान में सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान है। साथ ही झालावाड़ भी इसी क्षेत्र में आता है। झालावाड़ राजस्थान का सर्वाधिक वर्षा वाला जिला है। चलिए दोस्तों, तो उष्ण आर्द्र जलवायु प्रदेश या अति आर्द्र जलवायु प्रदेश, ग्रीष्मकाल में तापमान पहुंच जाता है 40 डिग्री सेंटीग्रेड तक और वर्षा जो है वो औसत वार्षिक वर्षा है यहाँ पे 80 से 100 सेंटीमीटर तक। और जो मुख्य जिले इसमें आते हैं वो कौन से हैं दोस्तों? देखिए कोटा है, ठीक है, बारां है, झालावाड़ है, अभी मैंने बोला ही झालावाड़, बांसवाड़ा है, ठीक है, डूंगरपुर है, सिरोही है, माउंट आबू की बात की थी अभी, उदयपुर है, उदयपुर आ जाता है इस क्षेत्र में, और चित्तौड़गढ़ है। तो जिले कौन कौन से? कोटा, बारां, झालावाड़, बांसवाड़ा, डूंगरपुर, सिरोही, उदयपुर और चित्तौड़गढ़। ठीक है दोस्तों, तो इस प्रकार आप नक्शे की सहायता से हमारे राजस्थान के सामान्य जलवायु प्रदेशों को याद कर सकते हो। और इसमें मैंने इनकी कुछ प्रमुख विशेषताओं, कुछ प्रमुख विशेषताओं का जो जिनका अब तक हमने जिक्र नहीं किया था वो आपके सामने रखी है, और साथ ही वो मुख्य जिले लिखे हैं जिनमें ऐसी या इस प्रकार की जलवायु पाई जाती है। अच्छा दोस्तों, जो वर्षा ऋतु वाला जो हमारा वीडियो था उसमें मैंने आपको बताया था कि राजस्थान में मानसून का प्रवेश द्वार बांसवाड़ा कहलाता है। एक बच्चे ने मुझसे पूछा कि सर झालावाड़ नहीं कहलाता क्या? तो देखिए फिर से आपको बता रहा हूं दोस्तों, देखिए अरब सागरीय शाखा जो है दक्षिण दक्षिण पश्चिम की, दक्षिण पश्चिम मानसून की जो अरब सागरीय शाखा है वो राजस्थान में पहले प्रवेश करती है। हालांकि उसकी जो दिशा है उसकी दिशा कैसी है? दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व। और राजस्थान की अरावली पर्वत श्रेणी, मुख्य जो पर्वत श्रेणी पाई जाती है राजस्थान में, उसकी दिशा भी यही है। क्या है? दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व। तो दोनों एक एक दूसरे के समानांतर हैं। इसी कारण अरावली जो है अरब सागर मानसून को रोकती ही नहीं है। लेकिन फिर भी जो राजस्थान का दक्षिणी भाग है, मुख्यतः सिरोही, उदयपुर, बांसवाड़ा, डूंगरपुर, यहाँ पर अरब सागर के द्वारा न्यून वर्षा होती है। तो अरब सागर जो है वो राजस्थान में पहले आता है क्योंकि अपने नज़दीक भी पड़ता है, ठीक है, तो वो आता है, लेकिन हालांकि वो राजस्थान में कोई वर्षा करवाता नहीं है, ठीक है, बहुत ज़्यादा वर्षा करवाता नहीं है, बहुत ही अल्प मात्रा में दक्षिणी भाग में वर्षा कराता है। लेकिन प्रवेश कहाँ से करता है? बांसवाड़ा से, और बांसवाड़ा में उससे न्यून वर्षा होती भी है। इसी वजह से राजस्थान में मानसून के प्रवेश द्वार को मैंने बांसवाड़ा बताया था। ठीक है दोस्तों, I hope जो डाउट्स हैं वो क्लियर हो गए होंगे। जो मैंने आज पढ़ाया है इस वीडियो के अंदर आपके जितने भी टॉपिक्स मैंने कवर किए हैं वो क्लियर हो गए होंगे। तो अपनी RAJASTHAN की जलवायु जो है टॉपिक है दोस्तों, ये ख़त्म हो गया है। इसके टोटल छः वीडियोज़ हैं, तो सारे वीडियोज़ ध्यान से देखें, क्वेश्चंस आते हैं इस टॉपिक में से। और मेरी कोशिश है कि ये कोपेन का, थानवट का और टिवर्थी का जो वर्गीकरण है वो भी आपको मैं अच्छे से याद करवा पाया हूँ। ये क्योंकि कोशिश मेरी यही रही है कि कंसेप्ट बनाकर नक्शे पर अपने ने उनको लागू किया है और उसके बाद में रटने की कोशिश की है। और टिवर्थी का मैंने आपके सामने सीधा नक्शे की सहायता से ही आपके सामने रखा है। तो कंसेप्ट डेवलप कीजिए, उसके बाद में जो फैक्ट्स हैं उन्हें अच्छे से रट लीजिए। तो I hope आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, सारे पॉइंट्स आपके क्लियर हो गए होंगे। और अगर वीडियो अच्छा लगा है तो दोस्तों लाइक ज़रूर कीजिए। लाइक करने में कोई कंजूसी मत करो। कोई भी बात आपको पूछनी है वीडियो के संदर्भ में, कोई क्वेश्चन है, कोई आपके मन के अंदर क्वेरी है, कोई चीज़ समझ में नहीं आई, या हो सकता है मैंने कोई चीज़ गलत बोल दी या आपके अनुसार कोई चीज़ मैंने गलत बोल दी, तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर जाइए और अपने कमेंट में ज़रूर लिखिए। और अगर आपको कोई बात अच्छी लगी है तो भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें दोस्तों। अच्छा, अब तक सब्सक्राइब ही नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जैसे ही नया वीडियो आ जाए आपके पास हाथों हाथ उसका नोटिफिकेशन आ जाए दोस्तों।
और मेन बात दोस्तों, आपके जितने फैमिली मेम्बर्स हैं, जितने फ्रेंड्स हैं जो RPSC एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं या राजस्थान के बारे में जानने के इच्छुक हैं, उनसे हमारे, उन लोगों से हमारे चैनल के लिंक को ज़रूर शेयर कीजिए। और सबसे ज़रूरी बात, कोरोना संकट का समय है दोस्तों, अगर आप BIKANER से हैं तो BIKANER में तो इस समय बहुत ज़्यादा पेशेंट्स, पेशेंट्स आ रहे हैं, और किसी और क्षेत्र से हैं, किसी और ज़िले से हैं, वहाँ से हमारा वीडियो देख रहे हैं तो भी देखिए हर जगह कोरोना फैल रहा है, तो अपने घर से कम से कम बाहर निकलें, क्योंकि इसका अभी एक ही इलाज है और वो है बचाव। इससे बच के रहोगे तो अच्छा है। क्यों? क्योंकि आप अगर कोरोना ग्रसित हो जाते हो, कोरोना से संक्रमित हो जाते हो, तो इसे अपने घर में लेके आते हो और घर के भी आपके जितने सदस्य हैं वो भी कोरोना से संक्रमित हो जाते हैं। हो सकता है आप जवान हो, आपकी इम्यूनिटी अच्छी है, लेकिन जो हमारे घर में वृद्ध लोग हैं उनकी इम्यूनिटी इतनी अच्छी नहीं है। तो हम कभी भी ये नहीं चाहेंगे कि हमारी वजह से हमारे घर में कोई कैजुअलिटी हो जाए या हमारी नादानी से ऐसी कोई बात हो जाए। तो बिना किसी बात के घर से ना निकलें, खुद को सेफ रखें, अपने परिवार को सेफ रखें। दोस्तों अब मैं साइड हो रहा हूँ और जितने भी पॉइंट्स हैं आपको इंपॉर्टेंट लग रहे हैं वो नोट डाउन कर लीजिए और अपने नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ मिलते हैं दोस्तों। Thank you.